आपका स्वागत करती हूँ मैं आज आपको हिंदी में आपका जो पहला चित्र पाड है चित्र के संग संग वो मैं आज आपको पढ़ाती हूँ आप ध्यान से सुनिये और समझी चित्र के संग संग यानि के चित्र के चित्र में बताए हुए जो है जो क्रिया हो रही है वो आपको समझनी है चित्र में कौन कौन से क्रिया है हो रही है आप ध्यान से देख देखो कि चित्र में पहला एक कुटा है वो लेटा हुआ है वो आराम कर रहा है दूतरा, दूसरी जो क्रिया हो रही है एक मोची है जो राष्ते पर बैठा हुआ है अपना सामान लेकर तीसरा है एक गुबारे वाला गुबारे लेकर जा रहा है और गुबारे हवा में उड़ रहे है चौथी क्रिया यहा हो रही है, हम इसको सबजी वाली बोलते हैं, वो अपने सीर पर टोकरी लेकर सबजी बेचने के लिए जा रही है एक डंडे पर तोता बैठा हुआ है, एक आदमी है जो अपनी साइकल की तुकान पर जो साइकल में पॉंप से हवा बर रहा है एक यातरी है जो बाइक पर बैठ कर जा रहा है, उसके पीछे है एक दिक्षे वाला दिक्षा लेकर जा रहा है उसके अंदर एक यातरी बैठा हुआ है, वो अपनी सबजी लेकर जा रहा है उसके पीछे हैं दो मोटर वाले जो अपनी मोटर लेकर सड़कपर से जा रहे हैं हम लोग ये क्रियाए चित्रा में देख सकते हैं और देख सकते हैं दो तिन आदमी भी खड़े हैं और कर्मी की छटपर से दो लोग भी देख रहे हैं हम ये सब क्रिया हो रही है वो सब क्रिया हम देख रहे हैं आपके चित्र के संग संग जो चित्र बाढ़ है उसमें नीचे बताए हुए है कि चित्र का अउलोगन करके प्रश्न के उत्तर दिजी कि पहले चित्र में कौन कौन सी क्रिया हो रही है ये जो पूरा चित्र है उसमें जो क्रिया हो रही है वो सारी क्रिया आपको ये प्रश्न में लिखनी है दूसरा है के गुपारे हवा में क्यों उड़ रहे है तूसरा प्रश्न है तो गुपारे हवा में क्यों उड़ रहे है ट्यूब में हवा जब बरी जाती है कि तब उसमें हवा नहीं होती है और टायर पंचर हो बहुत भरने से टायर पंचर हो जाता है और बहुत थोस डोस भरने से हमें टायर पंचर हो जाती है और जब हवा कम हो तो हम ट्यूब में हवा भर सकते हैं चौधा प्रश्न है चित्र में कुट्टा मूह लटका कर क्यों लेद गया है क्योंकि कुट्टा आराम कर रहा है इसलिए वह मूह लटका कर लेद गया है और पांचमा प्रश्न है कि कुट्टिन यानि कि सब्ची बेचने वाली कहां कहां जा सकती है कुट्टिन सब्ची बेचने वाली गली या मोहले में जा सकती है रिक्षे में एक ही यातरी क्यों बैठा है क्योंकि रिक्षे वाले को दूसरी सब्ची नहीं मिली थी इसलिए वह एक ही यातरी को लेकर जा रहा था इसलिए रिक्षे में एक ही यातरी बैठा है क्योंकि और इसके बाद आपको अपनी हिंदी की एक नौट्बूग बनाई है और नौट्बूग में आपको पहला लिखना है चित्र के संसंग चित्रपार उसके ये प्रश्णों के उतर है छे छे प्रश्ण के उतर और मैंने बताए आपको उस प्रश्णों और उतर गोनों आपको अपनी नौट्बूग में लिखना है ये लिख दो अच्छे अक्षर से और सही प्रश्ण के उतर लिखना बस इतना ही आपको करना है दूसरा क्या उसके पिछे जो है दूसरा चित्र वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर आएगा आपको उसमें मैं आपको बताऊंगी